इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं किस तरीके से हम अपना लिनोट का एकाउंट बनाएंगे आपको यह लिंक वीडियो के डिस्किप्सिन में मिल जाएगा क्यों? क्योंकि अगर आप यहाँ पर आकर सर्च करोगे लिनोट फ्री ट्रायल कुछ इस तरीके से तो आपको यहाँ पर एक भी लिंक देखने को नहीं मिलेगा लिंक फाइंड करना काफी मुस्किल है अगर आप लिंक के थ्रू नहीं जाते हैं तो आपका लिनोट एकाउंट नहीं बनेगा अगर बनते भी हैं तो आपको एक सट दोला का फ्री क्रेडिट नहीं मिलेंगे इसलिए मैं आपको यह लिंक विडियो को डिस्क्रिशन में देदूँगा आप वहाँ से जाके साइन अप कर सकते हो यहाँ पर आने के बाद आप यहाँ पर क्लिक करोगे साइन अप विद गूगल इसके बाद यहाँ पर अपना जिमिल आड़ी को स्लेट कर लोगे यहाँ पर आपको अपना मोबाल नमबर फिरफाय करना है फिर यहाँ पर अपना कंट्री को स्लेट करोगे आप जिस भी country से हो अपना country code को select कर लोगे जैसे कि मैं इंडिया से हूँ तो मैं यहाँ पर इंडिया select करूँगा और इंडिया country code क्या होगा प्लस 91 फिर यहाँ पर टैप करेंगे mobile number mobile number टैप करने के बाद हम यहाँ पर click करेंगे send code तो आपके mobile number टैपी चला जायागा उस OTP को यहाँ पर enter करेंगे OTP एंटर करने के बाद यहाँ पर click करेंगे verify phone number इसके बाद आप यहाँ पर कुछ इस तरीके से इस page में आ जाओगे यहाँ पर अपने according चूस कर लोगे आप professional use के लिए इस्तमल करने वाले हो Radius Cloud Cost then यहाँ पर click करेंगे continue to billing इसके बाद आप इस page में आ जाओगे ध्यान रहे हैं कि जब आप इस page में आ जाओगे तो यहाँ पर आपका permocode कुछ इस तरीके से applied होगा अगर यह applied नहीं होते हैं तो आपको 100 लोर का free credit नहीं मिलेंगे इसके बाद यहाँ पर अपना credit card को link करोगे आपके बाद जो भी credit card है यहाँ पर card number इंटर करोगे फिर यहाँ पर टैप करोगे express date इसके बाद यहाँ पर टैप करोगे security code यानि कि अपना CVV number साथ में यहाँ पर mention किया हुआ है आपके credit card से 1 dollar date कोंगे जो की 7 days के अंदर आपके bank account में refund हो जाएंगे इसके बाद करोगे नीचे scroll यहाँ पर टैप करोगे अपना first name फिर last name अगर आपका कोई company है तो यहाँ पर company name टैप करोगे फिर यहाँ पर fill करोगे address यहाँ पर address 2 को आप छोड़ सकती हो क्योंकि यह optional है फिर यहाँ पर set code अपना state आप जिस भी state से हो अपने state को कर लेंगे select फिर यहाँ पर type करोगे अपना postal code यानि के अपना pin code सारा information फिल करने के बाद हम यहाँ पर करेंगे इसे accept दिन यहाँ पर click करेंगे create account इसके बाद आपके सामने यहाँ पर इस तरीके से congratulation का notification आ जायेगा अगर आपका account within minute verify हो जाते हैं या फिर आपका account चले जाएगा review में फिर उसके बाद आपका account पास हो जाएंगे जैसे कि हमारा account within minute verify हो चुका है तो हम यहाँ पर click करते हैं go to cloud manager तो हम कुछ इस तरीके से आ चुके हैं फिर हम जाते हैं यहाँ पर account में तो यहाँ पर कुछ इस तरीके से हमारा 100 dollar वाला account बन चुका है और यह credit expire होंगे 01-02-2025 को जो की काफी long time है इसके बाद मैं अपना gmail ID भी दिखायाता हूँ कुछ इस तरीके से यहाँ पर message आ चुका है welcome वाला one minute ago account confirmed और हमें मिल चुके 100 dollar का free credit साथ में यह credit expire होंगे 60 days के बाद जो की काफी long time है तो आप इस वीडियो में complete सीख चुके हैं किस तरीके से आपको अपना linode वाला account बनाना है वहीं अगर आपको जनना है linode से किस तरीके से proxy बनाया जाता है तो उसके लिए मैंने complete course बनाया है आप उस course को buy करके काफी आसानी से सीख सकते हो आप किस तरीके से अपना proxy बना सकते हो आपको करव में जाकर साच करना है मैंने channel का name तो कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाएंगे मेरा website आप यहाँ पर किलिक करोगे फिर इसके बाद आप यहाँ पर किलिक करोगे our methods तो आप कुछ इस तरीके से यहाँ पर आ जाओगे यहाँ पर मिल जाएंगे बहुत सारे course लेकिन स्रीप आपको proxy वाला method बाई करनने के लिए आपको इस course को बाई करना है आप इस course में सीखोगे किस तरीके से आप लीनोर कलाउट से, वोल्टर कलाउट से AWS से, एंड डिजिटल ओसियन से अपना proxy कैसे बनाऊगे आपको सारा चीज एक ही course में देखने को मिल जाएगा आपको अलग से कोई other course बाई करने की जरूत नहीं है सारा information एक ही course में है अगर आप interested हो तो इस method को बाई कर सकते हो यहां तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद